प्रणाम मित्रों, ओशो के तमाम योगदानों में से यदि हम विशेष योगदान की बात करें तो वह ओशो द्वारा इस जगत को, मनुष्य जाति को दी गई ध्यान की विधियां। जी हाँ, ओशो ने इस जगत को जो ध्यान की विधियां दी वह अपने आप में बहुत ही कारगर और नायाब है, क्योंकि वह मनुष्य के शारीरिक, मानसिक एवं भावनात्मक उसके तीनों तलों पर कार्य करती हैं। यूं तो ओशो की बहुत सारी ध्यान विधियां हैं, लेकिन उन ध्यान विधियों में से भी यदि हम मुख्य किसी विशेष ध्यान विधि की बात करें तो वह है ओशो का सक्रिय ध्यान यानी Dynamic Meditation. जी हाँ, ये वही ध्यान विधि है जिसने ओशो को विवादों में भी घेरा और विख्यात भी किया। इस ध्यान विधि की बहुत चर्चाएं रही। क्यों? क्योंकि इससे पहले पूर्व में जितनी भी ध्यान की विधियां थी आध्यात्मिक जगत में या जो कुछ भी पारंपरिक ध्यान की विधियां थी, यह विधि उनसे अलग थी। जब भी हम ध्यान की बात करते हैं तो हम यही सोचते हैं ध्यान यानी चुपचाप बैठना, बिना हिले डुले, बिना कुछ बोले बैठे रहना, आंखें बंद रखना। लेकिन ये एकमात्र ऐसा ध्यान था जब ओशो उसको लेकर आए तो इसमें न सिर्फ बैठना था बल्कि उछलना कूदना था, रोना चिल्लाना था, चीखना था, बहुत कुछ था। तो लोगों ने इसको तब नहीं समझा और ये विवाद का कारण भी बना कि किस ढंग का ध्यान है। लेकिन धीरे-धीरे यही ध्यान आज पूरे विश्व भर में अपनाया जा रहा है, वैज्ञानिकों द्वारा, डॉक्टर्स द्वारा और बड़े-बड़े थेरेपिस्ट द्वारा। तो आइए जानते हैं यह विधि कैसे बनी। आपको जान के हैरानी होगी, यह विधि एक दिन में नहीं बनी। इसके बनने की भी एक रोचक घटना है, कई प्रयोग हैं। ओशो ने कब बनाए, क्यों बनाए, क्या-क्या परिवर्तन किए, किन कारणों के बाद या किन उपयोगों और प्रयोगों के बाद, निरीक्षणों के बाद ओशो ने इस विधि को सक्रिय ध्यान या Dynamic Meditation का नाम दिया। आइए जानते हैं विस्तार पूर्वक इस ध्यान विधि की बनने की कहानी।
जिस सक्रिय ध्यान विधि को आज हम सब लोग जानते हैं वह एक घंटे की विधि है, जिसके पहले तीन चरण 10-10 मिनट के हैं और आखिरी के चौथे एवं पांचवें चरण 15-15 मिनट के हैं। प्रथम चरण जो कि 10 मिनट का है, उसमें गहरी अराजक श्वास को तीव्र गति के साथ बाहर फेंकना होता है। तो दूसरे चरण में 10 मिनट के लिए रेचन करना होता है, यानी खुलकर तेज चिल्लाना, कूदना, हिलना डुलना, हंसना रोना होता है। तीसरा चरण भी 10 मिनट का होता है, जिसमें हू हू की ध्वनि करते हुए ऊपर से नीचे कूदना होता है। चौथा चरण 15 मिनट का होता है, जिसमें साधक को अचानक रुक जाना होता है और ठहर जाना होता है। अंत में पांचवा चरण 15 मिनट का होता है, जिसमें साधक को नृत्य और उत्सव के साथ अपने अनुग्रह प्रकट करने होते हैं।
पांच चरणों से मिलकर बना यह ध्यान शुरू शुरू में एक ही चरण का था। उसमें प्रथम चरण रेचन का था, जो आज दूसरा है। जी हाँ, रेचन जिसमें आधे घंटे तक साधक को उछलना, कूदना, रोना, चिल्लाना, चीखना करना होता था। ओशो व्यक्तिगत रूप से बहुत से लोगों को रेचन का प्रयोग करवाते रहे और उन पर हो रहे प्रभावों का निरीक्षण करते रहे। जल्दी ही उन्होंने रेचन के बाद तुरंत मौन विश्रांति में चले जाने के चरण को जोड़ दिया। ओशो ने कहा, केवल रेचन मनुष्य को विक्षिप्त भी कर सकता है, उसके साथ मौन को जोड़ना जरूरी है। रेचन और मौन के संगम को फिर ओशो ने शिविरों में भी करवाना प्रारंभ कर दिया। बाद में ओशो ने पाया कि लोगों के लिए सीधे रेचन में उतरना कठिन होता है, इसीलिए इसके पहले ओशो ने गहरी अराजक श्वास का चरण जोड़ दिया। ओशो कहते हैं, गहरी अराजक श्वास आपके भीतर दबे हुए सारे आवेगों को ऊपर ले आती है। इसके बाद ओशो ने नारगोल के शिविर में श्वसन, रेचन और मौन के साथ एक और चरण को जोड़कर 40 मिनट का ध्यान प्रस्तुत किया। इसमें 10 मिनट का अराजक श्वसन, 10 मिनट का तीव्र रेचन, 10 मिनट का लगातार मैं कौन हूं, मैं कौन हूं का उच्चारण और फिर 10 मिनट का मौन था। यह प्रयोग बैठे हुए और आंख बंद करके करना था। ओशो ने समझाया कि पहले तीन चरण तनाव की पराकाष्ठा पैदा करने के लिए हैं, ताकि चौथे चरण में शांति की पराकाष्ठा को प्राप्त किया जा सके। उन्होंने यह भी कहा कि जो लोग पूरी शक्ति को लगाने को तैयार हों, केवल वे ही इस ध्यान में उतरे। शिविर में तीन दिन यह प्रयोग चलने के बाद चौथे और अंतिम दिन ओशो ने सुझाव दिया और कहा, जिन लोगों को कुछ भी हो रहा है वे खड़े होकर प्रयोग करेंगे, क्योंकि खड़े होकर तीव्रतम गति संभव होती है। खड़े होने पर बहुत जोर से शक्ति का आघात होता है। उस दिन से यह प्रयोग खड़े होकर होने लगा, जिसे ओशो ने अनिवार्य कर दिया। ओशो ने sakriya dhyan के प्रारूप में फिर से परिवर्तन किया। अब ओशो ने इसमें पांच चरण कर दिए। पहले 10 मिनट तीव्र अराजक श्वास, दूसरे चरण में 10 मिनट पूरी शक्ति के साथ रेचन, तीसरे चरण में 10 मिनट हाथों को ऊपर उठाकर दोनों पांवों पर कूदते हुए लगातार हू हू का उच्चारण और चौथे में 15 मिनट के लिए अचानक से उसी स्थिति में मौन रुक जाना और अंतिम 15 मिनट में मधुर गति में उत्सव मनाना।
हालांकि जब इस विधि में अंतिम पांचवें चरण को ओशो ने नहीं जोड़ा था, उससे पहले ये चार चरण का 10-10 मिनट का 40 मिनट का ही प्रयोग था। लेकिन अंत में ओशो ने इसमें संगीत जोड़ा और फिर चौथे और पांचवें चरण को 15-15 मिनट का कर दिया और इस तरह यह एक घंटे का प्रयोग शुरू हुआ। इतना ही नहीं, आज तीसरे चरण में हम हु हु कर कर जो ऊपर से नीचे कूदते हैं, प्रारंभ में वह 10 मिनट का था और हु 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 के बदले मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ का प्रयोग था, जिसमें साधक अपने आप से पूछता था, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ। ओशो अपनी प्रवचन माला जिन खोजा तिन पाइया में बताते हैं, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ तीसरा चरण महर्षि रमन के मैं कौन हूँ प्रश्न से संबंधित था, जिसमें साधक अपने आप से मैं कौन हूँ पूछता था, जिसे अंग्रेजी में who am I, who am I, who am I था। साथ ही ओशो ने इसे विस्थापित कर दिया सूफियों के मंत्र हु से। यह हु अल्लाह का आखिरी हिस्सा है। वैसे भी who am आई तथा मैं कौन हूँ दोनों भाषाओं में जो हु का उच्चारण है वही असली महत्वपूर्ण था। इसीलिए ओशो ने तीसरे चरण में हु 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 का प्रयोग किया। इसी तरह ध्यान के चौथे चरण में, जिसमें साधक को अचानक ठहरना, रुकना और मौन हो जाना होता है, पहले ऐसा नहीं था। इस चरण में पहले साधक को अपने अंगूठे से अपने आज्ञा चक्र को रगड़ना होता था, लेकिन बाद में ओशो ने गुरजिएफ द्वारा निर्मित सडन स्टॉप की विधि को इस चौथे चरण का हिस्सा बनाया, यानी अचानक रुक जाना, और तब से अचानक ठहर जाना, रुक जाना चौथे चरण का हिस्सा हो गया। ऐसे ही शुरू शुरू में पांचवा चरण, यानी जिसमें साधक संगीत के साथ अपने अहोभाव को नाच कर प्रकट करता है, वह भी नहीं था। इसके पीछे भी एक अपनी कहानी है। दरअसल sakriya dhyan ओशो की मौजूदगी में होता था और जहां पर भी होता था उसमें बजाने वाले संगीतज्ञ लाइव होते थे, यानी उसी वक्त बजाते थे। बाद में ओशो जब पूना रहने के लिए आए तो उन्होंने buddha हॉल में ध्यान कराने के लिए स्वयं आना छोड़ दिया, और जब ओशो वहां उपस्थित नहीं थे तो ऐसे में संगीत की कैसेट बनाई गई और उन्हीं कैसेट्स का उपयोग होने लगा। इस तरह पांचवा चरण जुड़ गया, यानी जब ओशो नहीं होते थे तो उस रिकॉर्डेड संगीत की कैसेट पर साधक नाच कर, झूम कर अपने अहोभाव प्रकट करते थे और इस तरह इसमें आखिरी पांचवा चरण पंद्रह मिनट का जोड़ा गया और पूरा ध्यान एक घंटे का हो गया। सक्रिय ध्यान में संगीत का भी बहुत महत्व है। इसका संगीत हमें विधि के विभिन्न चरणों में उतरने में सहायता प्रदान करता है। आज सक्रिय ध्यान में जिस संगीत का प्रयोग होता है, उसके बनने की भी अपनी एक रोचक घटना है। जो लोग ओशो के शिविरों में लाइव संगीत बजाते थे, उन्होंने कई बार संगीत बनाकर ओशो को सुनाया, लेकिन ओशो ने हर बार मना कर दिया। ओशो के पूना आने के बाद संगीतज्ञों का एक ग्रुप तैयार हो गया। इस ग्रुप में एक जर्मन संगीतज्ञ डाइटर भी थे, जो कि 1971 से ही ओशो के पास आ रहे थे। ओशो ने उनसे सक्रिय ध्यान का संगीत तैयार करने के लिए कहा। फिर एक प्रक्रिया शुरू हुई, जिसमें डाइटर एक-एक चरण का संगीत तैयार करते और फिर ओशो के कक्ष में उन्हें सुनाने के लिए जाते। ओशो उन्हें सुझाव देते कि कहाँ संगीत को तेज करना है, कहाँ ऊंचा उठाना है, कहाँ ड्रम की आवाज आनी चाहिए, कहाँ बांसुरी की। इस तरह डायटर ओशो के निर्देश अनुसार कई बार परिवर्तन कर करके ओशो के पास अपने संगीत को ले जाते और अंततः जब ओशो को सही लगा तब ओशो ने उसकी स्वीकृति दे दी। हालांकि कुछ समय बाद ashram में विश्व के सर्वश्रेष्ठ वाद्य व रिकॉर्डिंग यंत्र भी आ गए थे। उस समय डायरेक्टर ने ओशो से पूछवाया कि क्या अब इन यंत्रों से एक बार फिर से संगीत तैयार किया जाए, तो ओशो ने स्पष्ट मना कर दिया, नहीं, यह संगीत जैसा है वैसा ही ठीक है। तब से सक्रिय ध्यान में वही संगीत बज रहा है। इस तरह पांच चरण में इस संगीत के साथ ओशो की सक्रिय ध्यान विधि पूरी हुई, जिसे आज पूरा विश्व अपने ध्यान के प्रयोग में लाता है और Dynamic Meditation के नाम से भी जानता है।
तो मित्रों, आशा है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आपको पता चला होगा किस तरह ओशो ने इस विधि को निर्मित किया और कितने परिवर्तनों के बाद इसको सक्रिय ध्यान का नाम दिया। देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। रुक जाना।